अब सभीको जैमाता दी जैमाकाली तो आज मैं के लिए वीडिव और कर आँव ना मैं आपको कुछ माताकाली के बारें बताने वाला हूँ ना आपको इस वीडियो में आपके प्रश्णों के बताने वाले हूँ तो बताने वाले हूं पर आपके पर्ष्णों बताने वालो ये में वीडियो बना रहा हूं तो वीडियो हलका से लंबा हो सकता है वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले कमेंट में मातारानी की जैकारी लगा दीजिए ठीक है तो आप स्टार्ट करता हूं आपके प्रस्णों का उत्तर देना पहला जो प्रस्णाता है वो है मौनु शर्माजी का इनने पूछा है कि माता काली को अंगारी पर क्या-क्या भूग दिये जा सकते हैं तो मौनु शर्माजी माता काली को अंगारी पर आप पान पेड़े बतासे का भूग दे सकते हो माता काली को मिश्री का आप दे सकते हो आप सब्सक्राइब बीजुक्व सकते हैं ठीक है और अगला परश्ष्ण है इसलिकर रीवाक और क्या करना होगा तो माता काली की वार पाने के लिए आपको पिरियज करने होगी women कि इनको नाम नहीं इनका यह माकाली की भक्तिनी तो जिन ने में comment करा हूँ समझ चेंगी थीक है तो इनने पूचा है कि भोले वाबा को घर में बांग चड़ा सकते हैं तो हां भोले वाब को भांग ज्था तो आप फेको अजरा सकते हो थिक है तो जिनने प्रश्ण करा वो समझ जाएंगे हर्मान जो चड़ाने के लाप के वह समान जो होता है पहले आपकी चांदी की वर्गाती है चमेरी कतेल आता है दो सिंदूर के वुपए किटाते हैं साथ मान जी का प्रशाद अब लेतों लंगोट जनेव ठीक है और इत्र यह आपका स्वान पर्योग होता है दूपाती महाची स्थियस पर्योग होता है हर्मान जी को चुल चड़ाने के लिए हर्मान जी को चोल कर सकते हैं इसको पर वीडियो बनाएं तो बाताता हूं माता काली की सवारी क्यासे कर सकते हो लेकिन फिर निपाच का परेज करना होगा माता काली की भक्ति करने होगा और जासर मंत्रों करना होगा बीज मंत्रों करिम मंत्रों का और महाकाली की भक्ति करने होगी और जाजन सब्सक्राइब आपको आपके सवाल का अंसर मिल गया होगा सभी को तो यह तीन प्रशनों और है तो तीसरा प्रशन जो है इसमें रिखा हुआ है इनका नाम रेनुका ठीक है रेनुका श्रमा इनने पूछा कि माता काली माता काली के साथ कौण शक्ति चलती है इसको आप जिए इतनी सक्ति चलती है मपर चाल का शीतला माता इसको पर वीडियो डाल है जाले पढ़ी है मैंने लिश्ट में मिल जाएगे अपको ठीक है और अगला पर्षन अगला पर्षन है थोड़ा आजीव है इसमें लिखा हुआ है कि माता काली का बीज मंतर ओम कर सकते हैं तो हां बिल्गुल कर सकते हुए तो कोई मना नहीं कि इसे गुरु गुरु तरहनवारी लोगा वही जाब कर सकते हैं जो जिनमें जारा सिद्धी साथना और वो इस मंतर कर सकते हैं कोई भी इसका मंतर कर सकता है ठीक है सकती बात नहीं है अगला परषन है वह यह है कि में इसमें लिखा हुआ ऐसा है कि हर्मान जी भक्ति करता हुँ तो लगता है कि अन्य देव दिता की नहीं कर रहा जिसमें लेखा हुआ है हर्मान जी के अंदर की साहवी देविद्वताव का वास है उनकी शक्ति है तो आप पूजा करोगे तो उसमें सभी देविद्वताव के पूजा हो जाएगी ठीक है तो आई होप आप सभी को आपके परशनों का जवाब मिल गया होगा और ऐसी आप ल स्क्राइब करना कमेंट में जैशी नाम लिखना ना बोले जया माकाली जया माकाल का